C.C.B. शौविक को पहले ही गिराफ़ता कर चुकी है और रिया की लगातार जाए चल रही है कल जब रिया पहुची थी और शाम को रिया और शौविक की आमने सामने बिठा कर पूष्टास शुरू हुई तो दोनों रो पड़े जी हां शौविक और रिया आमने सामने जब पूछता शुरू हुई तो रोपड़े और शौविक लगातार दो दिन से पुलिस की हिरासत में ही था ऐसे में शौविक को जैसे ही बहन रिया ने देखा तो वो दोनों रोपड़े इस तरह की खबरे आ रही है और इसलिए जो है कल रिया और शौविक का बयान जो है दर्ज नहीं हो पाया आमने सामने बिठा कर क्योंकि दोनों जो है काफी emotional हो गए रोने लगे और उसके बाद ज जो है दिपेश सावन्त और साम्योर इंट सभी के साथ बिठा का भी पूछता शुरू की जाएगी एंसीबी की जो बड़े अफसर है के पीएस मनोत्रा वो पॉंचे है रिया का बयान दर्ज करने के लिए क्योंकि कल जब रिया का बयान दर्ज किया गया तीन राउंड इसलिए जाश पूरी हो भी नहीं पाई और अब जो है आज रिया और शौविक क्या आमने सामने बिठा कर बयान दर्ज होना शुरू हुआ है शौविक के ड्रग के साथ पैडलिंग के साथ लेंग थे इस बात को रिया ने माना है 15-17 मार्च की जो चैट है उन्होंने एक्स परियान के घर आता तो उनसे मिली हुई है और साथ में जो बड़ी खबर है रिया ने कुछ 11 से बारा बॉलिवुड सेलिब्रिटीज के नाम भी दिये है